Dhyeya TV में आप सभी का स्वागत है। न्यूज़ दिस आवर प्रोग्राम में हम बात करेंगे Fortified Rice की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 अगस्त 2021 को लाल किले से ऐलान किया कि कुपोषण की समस्या से निपटने के लिए सरकार गरीबों को पोषण युक्त चावल यानी Fortified Rice उपलब्ध कराएगी। PM Modi ने कहा कि कुपोषण और सूक्ष्म पोषक तत्वों की कमी के कारण गरीब बच्चों का विकास प्रभावित हो रहा है। इसे देखते हुए Fortified Rice उपलब्ध कराने का फैसला लिया गया है। दरअसल भोजन के जरिए हमारे शरीर में विटामिन और मिनरल जैसे पोषक तत्व तो पहुंचते हैं, लेकिन आज के दौर में खान-पान के बदलते तौर तरीकों और गरीब वर्ग के असंतुलित भोजन की वजह से इनकी कमी बढ़ गई है। इसे दूर करने के लिए तमाम कंपनियों द्वारा बनाए गए विटामिन और मिनरल को प्रोसेसिंग के जरिए खाद्य पदार्थों में अलग से मिलाया जाता है, यानी अलग से विटामिन और मिनरल आपके खाने में पहुंचाए जाते हैं। इस पूरी प्रक्रिया को ही फूड फोर्टिफिकेशन कहा जाता है। बता दें कि फोर्टिफाइड चावल में आयरन, विटामिन बी ट्वेल्व और फोलिक एसिड भरपूर मात्रा में होता है। इस चावल को खाने से कुपोषण दूर होने की संभावना बढ़ जाती है। इसमें पाए जाने वाले iron, zinc, folic acid, vitamin A, vitamin B one और विटामिन बी ट्वेल्व आदि इसकी पोषक क्षमता बढ़ा देते हैं। एक आंकड़े के मुताबिक देश में लगभग 60 से 70 फीसदी लोगों में पोषक तत्वों की कमी है। इसलिए सरकार की लगभग 70 से 80 करोड़ आबादी को तमाम योजनाओं के जरिए फोर्टिफाइड चावल उपलब्ध कराने की तैयारी है। इसके तहत ICDS स्कीम और एमडीएम योजना समेत तमाम दूसरी योजनाओं के जरिए फोर्टिफाइड चावल पहुंचाया जाएगा। और अब नज़र डालते हैं इस कार्यक्रम पर आधारित प्रश्न पर। हाल ही में प्रधानमंत्री ने गरीबों के लिए फोर्टिफाइड चावल उपलब्ध कराने की बात कही। इसके संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, Fortified Rice का मतलब हर जिले में चावल का पर्याप्त भंडारण करना है। दूसरा, फोर्टिफाइड चावल का वितरण पीडीएस, ICDS और एमडीएम आदि कार्यक्रमों के तहत किया जाएगा। और तीसरा, इससे देश में कुपोषण की समस्या को दूर करने में मदद मिलेगी। उक्त में कौन सा अथवा कौन से कथन सत्य हैं? आपके ऑप्शंस हैं ए केवल एक और दो, बी केवल दो और तीन, सी केवल एक और तीन अथवा डी एक दो और तीन। आप अपने उत्तर हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं।